नमस्कार, आप देख रहे हैं JK Channel और मैं हूं महेंद्र जीत सिंह। क्रिकेट प्रेमियों के लिए एक खुशखबरी, Syed Mustaq Ali Trophy T20 जो है वो शुरू होने वाली है। एक बहुत अच्छा स्टेप बीसीसीआई द्वारा, बीसीसीआई द्वारा 38 टीमों का चयन जो है वो हो चुका है। 102 मैचेस ये खेले जाएंगे। इससे भी बड़ी खबर ये है कि लद्दाख से भी एक सिलेक्शन हुई है। हालांकि जम्मू कश्मीर लद्दाख यूटी से टीम जो जा रही है उसमें जो 20 सिलेक्ट हुए हैं उनमें से एक जो है वो लद्दाख से भी है, क्योंकि वो एक अपने में ऐसे प्लेयर हैं जो कि पहले हैं। हालांकि इससे पहले वहाँ से कोई प्लेयर नहीं गया। आपको बता दें, Skal Zang Dorjey kalyan वो सिलेक्ट हुए हैं इसके लिए और वो हमारे साथ इस समय मौजूद है। पहले तो सर आपका स्वागत है।
Thank you sir, thank you.
Sir, अपने में ही बड़ी बात, टी20 मैच शुरू होने वाले हैं और टीमों का चयन भी हो चुका है और आप जम्मू कश्मीर क्रिकेट एसोसिएशन की तरफ से रिप्रेजेंट करने जा रहे हैं, तो क्या कुछ लग रहा है आपको?
सर, हाँ, सबसे सबसे खास चीज़ है कि मैं बहुत बड़ा खुश हूँ और इसके बाद जेकेसीए से गुजर शुक्रगुजार भी हूँ कि सिंस दो साल से उन्होंने लद्दाख को भी एक अपने टीम का हिस्सा लिया। और हम इस बार जो है जम्मू कश्मीर रिप्रेजेंट करने के लिए जा रहा है। So I am very happy और मैं बहुत खुश हूँ सर।
सर, जानना चाहेंगे कि स्ट्रगल सबसे बड़ी चीज़ होती है, क्योंकि इतने बड़े लेवल पे जहाँ पे इंटरनेशनल प्लेयर्स भी खेलेंगे, अपने में ही बड़ी बात है। और जिस ट्रॉफी का नाम है वो तो आप जानते हो कि करियर की शुरुआत ही वहाँ से समझ लें, तो किस तरह की तैयारी की थी आपने जो आपकी सिलेक्शन इसमें हुई?
आ, सर, तैयारी तो काफ़ी लेह से शुरू हुआ क्या था। लेह डिस्ट्रिक्ट क्रिकेट एसोसिएशन ने एक टूर्नामेंट ऑर्गेनाइज़ किया जिसमें बीस टीम ने पार्टिसिपेट किया और उसमें हमारा टीम जो है विजेता रहा एट द एंड और उसमें मैं मैं एम वी पी रहा, मोस्ट वैल्यूएबल प्लेयर रहा। उसके बाद जैसे हमारा सिलेक्शन वहाँ से आठ बंदे का जो टॉप लिस्ट में आते वो आठ बंदे जो यहाँ पर सिलेक्शन के लिए गया। तो आ, सब कुछ खर्च जो है ये जेकेसीए की तरफ से है और हम वहाँ से लेह से, लेह तो एक आइलैंड की तरह है, विंटर में तो एकदम बाकी अपना कंट्री से पूरा अलग हो जाते हैं, तो फ्लाइट का चार्जेस वर्जेस जेकेसीए ने पूरा खर्च उठाया। तो फिर यहाँ पर आए, फिर यहाँ पर ट्रायल हुए, तीन चार दिन के ट्रायल हुए, फिर उसके बाद जो है टॉप टॉप प्लेयर के साथ खेलने का मौका मिला। सबसे बड़ी बात यह है कि अपने जेकेसीए जम्मू कश्मीर के टीम में भी बड़े बड़े हार्ड हिटर प्लेयर है, जैसे कि अब्दुल समद, आप सब ने सुना होगा, जो सनराइज हैदराबाद के लिए रिप्रेजेंट करते हैं, वो बहुत हार्ड हिटर है। इस जम्मू कश्मीर के लिए प्राउड मोमेंट है। और हमारा परवेज रसूल है जो legendary one of the best allrounder, fine allrounder है, जो इंडिया रिप्रेजेंट कर चुके हैं, वो हमारा कैप्टन है। इससे खुश, सबसे बड़े खुशी के बाद और क्या हो सकता है सर मेरे लिए कि उनके अंदर मैं खेलूं।
हालांकि दर्शकों को बता दें, 10 तारीख से ये टूर्नामेंट स्टार्ट होगी और 31 तारीख तक चलेगी। साल की शुरुआत में इस तरह की सौगात क्रिकेट प्रेमियों के लिए बहुत अच्छी मानी जाएगी।
सर, जिस एरिया से आप बिलोंग करते हो ज़्यादातर वो बर्फ़बारी के कारण बंद हो जाता है, वहाँ पे इस तरह का हुनर उभर के बाहर आएगा, कैसे सोचा आपने कि मैं क्रिकेट में जाऊं और अपने आप को रिप्रेजेंट करूं? हालांकि ठंड वहाँ पे जो है वो कहीं ज़्यादा होती है।
सर, इसके बारे में तो मैं तो काफ़ी रिमोट विलेज टुगला से रिप्रेजेंट करता हूँ, जो चांगथांग एरिया में है। मतलब लेह में काफ़ी सीज़न के हिसाब से वहाँ टूर्नामेंट होता है। जैसे कि एक जो है सीज़न शुरू होने से पहले, तो हम सीज़न बोलते हैं कि टूरिस्ट की सीज़न जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर तक हम सीज़न बोलते हैं। उससे पहले एक टूर्नामेंट स्टार्ट होता है, मार्च अप्रैल में एक टूर्नामेंट स्टार्ट होता है और सीज़न के एंड में एक टूर्नामेंट स्टार्ट होता है जो अक्टूबर नवंबर में एक टूर्नामेंट स्टार्ट होता है। तो हमारा तो सीज़न है क्रिकेट सीज़न सीजनल होता है। तो इस बार हमारा जो काफ़ी अच्छा लिंक था और JKCA को जैसे मैंने पहले भी बताया कि JKCA ने लास्ट ईयर हमें ट्रायल किया और अच्छे अच्छे प्लेयरों को जम्मू में ला के हमें जो है कोचिंग करने का मौका दिया। ये भी JKCA का एक बड़ा स्टेज था और हमें बहुत यहाँ पर JKCA के विजय सर के कोच के अंदर हमें काफ़ी सीखने को मिला और फिर मैं ये KC क्लब के लिए भी रिप्रेजेंट किया, तो सीखने के लिए बहुत कुछ मिला। मैं पहले भी बेंगलोर में खेल चुका हूँ, लीग काफ़ी खेला था, तो उसका फिर मैंने रिफ्रेश करके फिर रिसेंटली हमने यहाँ रिप्रेजेंट किया।
सर, हम हमारे दर्शक ज़रूर जानना चाहते हैं कि आप मास्टर किस में हैं, क्रिकेट में, बॉलिंग में है या फिर बैटिंग में है, किस चीज़ में है?
सर, क्रिकेट के तो कम से कम 3 टू 4 डिपार्टमेंट है सर। मेरा सबसे खास बात यह है कि मैं बॉलिंग लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स करता हूँ और मेरा अच्छा फील्डिंग है, फिर मैं बैटिंग भी कर लेता हूँ सर।
क्या बात है, ऑलराउंडर प्लेयर मानेंगे इन्हें। तो सर, हमारी तरफ से तो आपको बेस्ट विशेज़ हैं। हमारे साथ इनके एक दोस्त भी जुड़े हैं जो इनको स्पेशल यहाँ पे ड्रॉप करने के लिए आए हैं ताकि इनका सफ़र बेंगलुरु के लिए मंगलमय हो। उनसे जुड़ेंगे। सर, क्या नाम है पहले आपका?
मुटु वांगचुक बालो जी।
सर, कितनी खुशी हो रही है, एक रिमोट एरिया से आपका फ्रेंड जो है वो सिलेक्ट हुआ है और अब वो खेलने जा रहा है T20, अपने में ही बड़ा नाम टूर्नामेंट का, तो क्या कुछ कहेंगे आप?
जी, बहुत खुश हुआ क्योंकि हम बचपन से बहुत साथ है, हमारे बहुत सीनियर है, तो हमने इनका मेहनत बचपन से देखा है, किस हाल से गुजरा है। I have seen everything from my childhood. So like आज यहाँ इतना बड़ा प्लेटफॉर्म पे खड़े हैं, इतना प्लेटफॉर्म बड़ा मिल रहा है इनको, तो बहुत खुशी है। एंड हम सब की तरफ से इनको, भैया को बेस्ट विशेस एंड हमेशा छाते रहे, नाम रोशन करे।
बहुत बहुत शुक्रिया सर आपका। तो देखा कितना अच्छा मैसेज दिया कि इसी तरह खेलते रहें और
यहाँ से निकलेंगे बेंगलोर के लिए और हमारा मैनेजमेंट बोलो सब काफ़ी मेहनत कर रहे हैं इसमें।
चलो, बहुत बहुत शुक्रिया सर, हमारी बेस्ट विशेज़ हैं, आप और नाम रोशन करके आएँ। तो ये थे हमारे साथ Skal Zang Dorjey kalyan, जो Syed Mustaq Ali Trophy T20 के लिए सिलेक्ट हुए हैं, लद्दाख से ऐसे एरिया से सिलेक्ट हुए हैं जो कि रिमोट एरिया माना जाता है, जिस एरिया का जिक्र इन्होंने किया, काफ़ी बर्फ़बारी के कारण वो बंद रहता है, मगर हमारी बेस्ट विशेज़ हैं कि ये वहाँ पे जम्मू कश्मीर लद्दाख को, माफ़ कीजिएगा, रिप्रेजेंट करके आएँ और हमारे यहाँ का नाम रोशन करें। तो ऐसी बड़ी अपडेट्स के लिए आप देखते रहिए JK Channel. मुझे मोहिंदरजीत सिंह को दीजिए इजाज़त। नमस्कार।